नमस्कार, जय भीम, जय जोहार। दोस्तों, आज 20 अगस्त है, कल 21 अगस्त, और हम सभी जानते हैं कि 21 अगस्त को बहुजन समाज के द्वारा संपूर्ण भारत बंद का ऐलान किया गया है। दरअसल आज मैं आपको ये बताने वाला हूं कि किस किस पार्टी का कौन कौन सा नेता किस किस जगह से 21 अगस्त 2024 को भारत बंद का समर्थन कर रहा है और कौन कौन से वो दोगला नेता हैं जो भारत बंद का विरोध कर रहे हैं। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि कुछ दिन पहले SC st आरक्षण में उपवर्गीकरण को लेकर, यानी sc st आरक्षण में creamy layer लागू करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक बिल पास किया गया था, जिससे कि दलित समाज के लोग काफी नाराज दिखे और तमाम दलित नेताओं ने इस पर जमकर बवाल काटा, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं बनी। तब दलित समाज को लगने लगा कि यह सामंती सरकार सुप्रीम कोर्ट के साथ मिलकर दलित समाज की एकजुटता को तोड़ना चाहती है, उनके भाईचारे के बीच खाई पैदा करना चाहती है। दरअसल इन्हीं आशंकाओं के दौरान दलित समाज के लोगों ने 21 अगस्त 2024 को संपूर्ण भारत बंद का ऐलान कर दिया, लेकिन फिर भी इन सामंती शोषणकारी सत्ताधारियों से कोई भी जवाब नहीं मिला, इनको कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन जैसे ही दलित नेताओं के द्वारा 21 अगस्त को भारत बंद का ऐलान किया गया, ठीक उसी समय बांग्लादेश में आरक्षण को लेकर एक बहुत बड़ा बवाल मच गया, एक बहुत बड़ी हिंसा भड़क गई, जिससे कि बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना को बांग्लादेश छोड़कर भागना पड़ा। दरअसल इन्हीं सब हालातों को देखते हुए हमारे देश के डरपोक के प्रधानमंत्री जो चाइना से डर जाते हैं, जिनकी छप्पन इंच की छाती सिकुड़ कर छह इंच की हो जाती है, वही डरपोक के प्रधानमंत्री कैमरे पर आकर दलित समाज के लोगों से माफी मांगते हैं और दलित समाज के लोगों को यह आश्वासन देते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जो SC st आरक्षण में creamy layer लागू करने की बात कही जा रही है वो हम लागू नहीं होने देंगे। लेकिन फिर भी प्रधानमंत्री की बात कौन माने, क्योंकि इनकी बातें तो हर बार जुमला ही होती है और इस बात को खुद मायावती ने भी कह दिया। दरअसल मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कह के कहा कि हम प्रधानमंत्री की बातों को नहीं मान सकते क्योंकि इनकी बातें हमेशा हवा हवाई खोखली होती है, इसलिए दलित समाज को इस बंटवारे वाले आरक्षण के खिलाफ एक बहुत बड़ा आंदोलन करके सरकार को चेतावनी देना चाहिए। दरअसल इशारों इशारों में 21 अगस्त 2024 को भारत बंद का मायावती ने आ, मतलब समर्थन कर दिया था, ठीक है। लेकिन जब चंद्रशेखर से पूछा गया कि आप भारत बंद का समर्थन करते हैं या नहीं करते हैं, तो उन्होंने कहा था कि आ, बहुजन समाज के लोगों को काफी नुकसान होता है भारत बंद से, इसलिए हम जो भी कुछ करेंगे काफी सोच समझ कर करेंगे, ठीक है। और उन्होंने लाइव आकर यह भी कह दिया था कि हमारा आंदोलन जो होगा आरक्षण को लेकर वो 11 सितंबर को होगा, यानी वो धीरे धीरे इशारों में 21 अगस्त 2024 को भारत बंद का समर्थन करते हुए नहीं दिख रहे थे। लेकिन जैसे ही कल मायावती ने ट्वीट करके 21 अगस्त को भारत बंद का समर्थन किया, वैसे ही भीम आर्मी में भी खलबली मच गई और भीम आर्मी के लोग भी सोचने लगे कि यदि हम भारत बंद का समर्थन नहीं करते हैं तो दलित समाज के द्वारा हमारे ऊपर एलिगेशन लगने लगेंगे कि ये दलित समाज के लोगों को तोड़ने की कोशिश कर रहा है, अपने इशारों पर नचाने की कोशिश कर रहा है।
दरअसल शायद भीम आर्मी के लोग भी मने मन सोच रहे थे कि यार हमें भी भारत बंद का समर्थन करना चाहिए और उसमें एक आंदोलनकारी के रूप में बनकर जाना चाहिए। खैर कुछ भी हो दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एक खुशखबरी आ चुकी है भीम आर्मी के द्वारा। भीम आर्मी के स्तर के एक बड़े नेता जिनका नाम है विनय रतन सिंह जी, उन्होंने ट्वीट करके 21 अगस्त को भारत बंद का समर्थन कर दिया है। लेकिन चंद्रशेखर के द्वारा भारत बंद को लेकर भी कोई जवाब नहीं आया है। लेकिन वो 20 अगस्त को यानी आज लाइव आने वाले हैं और देखना है कि लाइव में वो भारत बंद को लेकर क्या कुछ कहने वाले हैं। लेकिन मुझे उम्मीद है कि वो भारत बंद का समर्थन करेंगे और अगर कर देते हैं, भारत बंद का समर्थन कर देते हैं, तो भाई बड़ी कमाल का होगा कि आज दलित समाज अपने हक के लिए एकजुट खड़ा है। न केवल दलित समाज बल्कि दलित नेता भी आज अधिकारों के लिए एक हो चुके हैं और ये बहुत बड़ी खुशखबरी होगी दलित समाज के लिए और दलित समाज की आने वाली पीढ़ियों के लिए, उनके नस्लों के लिए। बाकी आप लोग इस पर क्या कहना चाहते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा।